ये है ग्यान की बात इंटूर चैनल आज मैं आपको महात्मा गौतम बुद्ध के कैसी कहानी बताने जा रहा हूँ जिसे जानने के वाद आपको बहुत बड़ी सीख मिलेगी सबसे बड़ी कला क्या है एक युवा ब्रहमचारी था वह बहुत ही प्रतिभावान था उसने मन लगा कर शाष्ट्रो का अध्यन किया था वह प्रसिद्धी पाने के लिए नई-नई कलाएं सिखता रहता था विभिन कलाएं सिखने के लिए वह अनिक देशों की आत्रा भी करता था एक विक्ति को उसने बान बनाते हुए देखा तो उसने बान बनाने की कला सिखले किसी को मुर्ती बनाते हुए देखा तो उसने मुर्ती बनाने की कला सिखले इसी तरह कहीं से उसने सुन्दर नकासी करने की कला को भी सिखलिया वह लगभग पंदरवीश देशों में गया और वहां से कुछ नकुछ सिख कर लोटा इस बार जब वह अपने देश लोटा तो अभिमान से भरा हुआ था वह विक्ति अहंकार वश सबका मजाक उड़ाते हुए कहता भला पिर्थी पर है कोई मुझ जैसा अनुखा कलाविद मेरे जैसा महान कलाकार भला कहां मिलेगा कुछ समय पस्चात उस विक्ति की कला की महान ता आस पास के इलाकों में बहुत तीजी से पहलने लगी कि एक ऐसा विक्ति है जो बहुत सी कलाएं जानता है और साथ मिया वात भी फेलने लगी कि वह बहुत ही ज़्यादा अहंकारी है महात्मा गोतम बुध ने उस विक्ति का अहंकार तोडने के लिए एक ब्रिद ब्रह्मन का रूप धारन कर उसके पास आया और बोले यूवक मैं अपने आपको जानने की कला जानना चाहता हूँ क्या तुम्हें यह कलाघ आती है प्रित ब्रहमन का रूप धड़े बुद्ध को युवग नहीं भाचान पाया और बोला बाबा भाला अपने आपको जानना भी कोई कला है इस पर बुद्ध बोले जो बान बना लेता है मुर्ती बना लेता है सुन्दर नकाश्य कर लेता है अथवा घर बना लेता है वह तो मात्र कलाकार होता है यहाँ काम तो कोई भी सीख सकता है पर इस जीवन में महान कलाकार वह होता है जो अपने सडीर और मन को नियंद्रित करना सीख जाता है अब बताओ यह कलायन सीखना जैदा बड़ी बात है या अपने जीवन को महान बनाना बुद्ध की बातों कार्थ समझ कर युवक का विमान चूर चूर हो गया और वह महत्मा गौतम बुद्ध के चरनों में गिर पड़ा वह उस दिन से उनका शिष्य बन गया तिस कहानी से हमें जो सीख मिलती हूँ यह है कि आप कितनी कलाएं भी सीख लें लेकिन सबसे बड़ी कला वो है जो आपको अपने बारे में बताए ऐसी कला जिसे आप अपने आप खुद को समझ सके और अन्य लोग को समझ सके और इस दुनिया को समझ सके यही सबसे बड़ी कला है